हलो दोस्तों मेरा नाम सुरज सिंग है और आज हम LCM और HCF का अध्यान करेंगे Quantitative Attitude में और वीडियो की विस्तित जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट www.vlpdevelopenia.com पर जा सकते हैं आप जहां आपको वीडियो की विस्तित जानकारी मिलेगी और आज हम Quantitative Attitude का LCM तथा HCF चेप्टर का अध्यान करेंगे तो LCM means least common multiple जैसे अगर आपको 4, 6 और 9 का LCM ज्याद करना है तो सबसे पहले आपको क्या करना है? Right side से start करना है सबसे पहले आप multiple find करेंगे तो 4 के multiple क्या होंगे? 4 होगा, 8 होगा, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, डा, डा, डा इस तरीके से 4 के multiple मिलेंगे तो सबसे पहले हम M निकालना है, LCM के लिए means multiple निकालना है तो 4 के multiple हमारी यह हो जाएंगे और 6 के multiple क्या होंगे? 6, 12, 18, 24, 30, 36 और इस तरीके से आगे और चलते चले जाएंगे इसके multiple, 9 के multiple क्या होंगे? 9, 18, 27, 36 और इस तरीके से आगे multiple इसके होते चले जाएंगे तो हमने क्या किया अबे तक M निकालना है, multiple निकालना है जो भी नमबर दिये होंगे उनके multiple find करेंगे अब इनके common multiple find करेंगे, तो common multiple क्या होगा? 4 यहाँ है लेकिन यहाँ नहीं है, तो common नहीं है 8 यहाँ है, यहाँ है यहाँ है, इसी तरीके से 12 यहाँ है, यहाँ है लेकिन यहाँ नहीं है, तो 12 नहीं ले सकते हैं आगला common multiple होगा हमारा 36 का multiple that is 72 डाडा डाडा डिस तो इस तरीके से हमको मिल गए पहले multiple फिर उनका common multiple आप हमको find करना है least common multiple जिसको हम lcm कहेंगे तो least common multiple क्या हो गया 36 हो गया तो इस प्रकार हम जितने भी number दिये हुए होंगे सबसे पहले उनके multiple find करेंगे फिर उनके common find करेंगे और उनमें जो सबसे छोटा होगा वो हमारा हो जाता है lcm जिसको हम least common multiple करते हैं तो lcm find करने का ये सबसे fundamental method आए लेकिन ये बहुत long method आए क्योंकि अगर lcm बहुत बड़ा हुआ तो आपको multiple find करने में problem होगी इसलिए हम lcm find करने के कई और method देंगे इससे पहले कि हम और method describe करें हम तोरा से hcf की भी बात करेंगे यहाँ पर हम दो तीन observations कर सकते हैं जैसे lcm हमारा दिये गए नंबरों में या तो सबसे बड़ा वाला नंबर होगा या बड़े वाले नंबर का ही multiple होगा एक ही observations है दूसरा observations ही है कि lcm को given number हमेशा divide करेंगे